नमस्कार, मेरा नाम है विक्रम पांडे और आप वीडियो न्यू Education Point के तरफ से देख रहे हैं। आज का पाठ है छह शहरीकरण व शहरी जीवन। इस पाठ का अध्ययन हम समरी के रूप में करेंगे और ये वीडियो आप न्यू Education Point के तरफ से देख रहे हैं। अब हम पाठ को समझते हैं। शहरीकरण आखिर है क्या? शहरी क्षेत्रों के भौतिक विस्तार, क्षेत्रफल, जनसंख्या आदि का विस्तार शहरीकरण कहलाता है। यह वैश्विक परिवर्तन संयुक्त राष्ट्र संघ की परिभाषा के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों का शहर में जाकर रहना और काम करना ही शहरीकरण कहलाता है। अब समझेंगे हम शहरी जीवन क्या है। आज़ादी की कई दशक बाद भी भारत इतनी असमानताओं से भरा पड़ा है कि अक्सर यह कहा जाता है कि यहाँ दो देश है, एक भारत एक इंडिया। यह देश है कि ग्रामीण व शहरी इलाकों के दो भाग अलग-अलग वास्तविकताओं के दर्शाता है, लेकिन यह आवश्यकता है कि ग्रामीण व शहरी दोनों ही क्षेत्रों में सद्भावना रहे। भारत गांवों का देश कहलाता है। यहाँ की 60% से ज़्यादा आबादी गांवों में निवास करती है और यह भारत देश विविधताओं का देश है। अब हम पाठ को समरी के रूप में न्यू Education Point के तरफ से लाए हैं। अब हम उसका अध्ययन करते हैं करते हैं। शहरीकरण की पद्धति। शहरीकरण के अंतर्गत गांव क्रमशः छोटे छोटे कस्बों, शहर, नगर और महानगर में बदल गए। शहरीकरण में आर्थिक, राजनीतिक और धार्मिक कारणों के मुख्य भूमिका है। आधुनिक नगर के उदय और औद्योगिक पूंजीवाद, उपनिवेशवाद तथा लोकतांत्रिक आदर्शों की मुख्य भूमिका है। आप देखिएगा हमारा शहर क्या है, बदल रहा है और शहर के लोग भी बदल रहे हैं। शहरीकरण का प्रारंभिक इतिहास, जैसा कि आप सभी को पता है, शहरों का उदय तीन हजार वर्ष ईसा पूर्व नदी घाटी सभ्यताओं में हुआ। सुमेर, मेसोपोटामिया, आधुनिक इराक का उर सबसे प्रमुख शहर, सिंधु घाटी, भारत पाकिस्तान में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो विख्यात नगर, यूनान और रोम में भी नगरों का विकास। शहरों का स्वरूप, सभी शहर का एक प्रकार के नहीं है, कोई छोटा है कोई बड़ा है। राजधानी नगर, व्यापारिक नगर, औद्योगिक नगर, प्रशासनिक नगर और धार्मिक नगर, महानगर। आधुनिक नगर प्राचीन और मध्यकालीन नगरों से भिन्न है। क्षेत्रफल और आबादी अधिक है। जैसा कि आप जानते हैं, शहर में लोग जाते हैं कमाने और वहाँ क्या है, जनसंख्या ज़्यादा है।
इंग्लैंड में शहरीकरण, अब हम समझेंगे इंग्लैंड में शहरीकरण का विकास औद्योगिकरण से जुड़ा हुआ है। आधुनिक शहरों का उदय सर्वप्रथम इंग्लैंड में लीड्स, मैनचेस्टर जैसे औद्योगिक नगरों का विकास हुआ। अब लंदन की आबादी पढ़ते हैं। राजधानी और औद्योगिक नगर होने से आबादी में तेजी से वृद्धि हुई। 1880 तक इसकी जनसंख्या 40 लाख आबादी में नौकरी पेशे, दुकानदार, व्यापारी और श्रमिक बड़ी संख्या में हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे यहाँ दिल्ली में भी लोगों की संख्या क्या है, ज़्यादा है। वहाँ जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है क्योंकि लोग वहाँ पर काम करने ज़्यादा जाते हैं। लंदन में अपराध, आबादी के विस्तार के साथ लंदन में अपराध और आपराधिकों की संख्या दिन पर दिन वृद्धि हो रही है। अपराधों पर नियंत्रण रखना पुलिस के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। जैसा कि आप जानते हैं, आतंकवाद, वैश्वीकरण, ये सब क्या है, हमारे यहाँ हिंसक हिंसा भड़काना, ये सब आम बात है और पुलिस के लिए ये सब बहुत बड़ी चुनौती है। लंदन में स्त्री या अट्ठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में कल कारखानों में कार्यरत महिलाओं की बड़ी संख्या कारखानों में रोजगार के अवसर कम होने पर महिलाओं के अन्य व्यवसाय अपना लिया, जैसे घरेलू नौकरानी का काम। जानते हैं आप, आज हम सभी जानते हैं कि घर में जो काम करती है वो नौकरानी आती है। मकान में पेंट गेस्ट रखने का, सिलाई बुनाई करने व माचिस बनाने का श्रम प्रथम विश्व युद्ध के बाद विभिन्न उद्योगों और दफ्तरों में काम करने लगे। इससे पहले लंदन में औरतों को काम करना मना ही था। बाल श्रम, कारखानों में कम मजदूरी पर बच्चों से काम कराना रोकने के लिए अनिवार्य कानून बनाई गई, जो कि प्राथमिक शिक्षा कानून और फैक्ट्री कानून पारित किया गया। आज आप देखते हैं ढाबा, होटल, छोटे-छोटे दुकानों में भी छोटे-छोटे बालक काम करते हैं, उनके लिए कानून बनाया गया क्योंकि बाल श्रम कानून, लेकिन उसका पालन आज बहुत विडंबना की बात है कि भारत में इस कानून को लागू होने के चलते भी आज मान्यता प्राप्त नहीं है। आवास की समस्या, बाहर से आकर शहर में रहने वालों के लिए स्थानीय प्रशासन और परोपकारी लोगों ने रैन बसेरा, अजनबी घर बनाया। धनी लोगों ने गरीबों के लिए अपार्टमेंट बनवाया है। आज भी आप बहुत सारे अपार्टमेंट देखते होइएगा। संयमता आंदोलन, उन्नीसवीं शताब्दी में लंदन में सड़कों पर खाना शराबखोरी रोकने के लिए संयमता आंदोलन चलाया गया। इसका उद्देश्य नशीले पदार्थों का उपयोग संयम से करने के लिए सुझाव दिया गया। आज हमारे यहाँ नशीले पदार्थों का उपयोग अधिक बढ़ रहा है। लोग बहुत सारे क्या मादक पदार्थों का यूज़ करते हैं। लंदन का नगर निर्माण, लंदन का नगर निर्माण, लंदन को साफ़ सुथरा और प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए नगर नियोजन के प्रयास किए गए। मकानों की कमी दूर करने के लिए किराए नियंत्रण कानून बनाया गया। दो विश्व युद्धों के बीच गरीबों के लिए 10 लाख छोटे मकान बनाए गए और आज भी देखिएगा लंदन शहर काफ़ी सुंदर शहरों में से एक माना जाता है। लंदन के नए फेफड़े हरित पट्टी की व्यवस्था, नगरियों, नागरिकों को स्वच्छ और खुली हवा उपलब्ध कराने के लिए लंदन के इर्द गिर्द हरी पट्टी का निर्माण किया गया है। संपन्न लोगों के लिए गार्ड सिटी की योजना एबेनर हॉट की तैयार किया गया है। आगे है सार्वजनिक परिवहन की व्यवस्था। इसके लिए अठारह में लंदन में विश्व की पहली भूमिगत रेल चलाई गई। बीसवीं शताब्दी में विश्व के अन्य महानगरों में भूमिगत रेल चलाई गई। आज हम जो मेट्रो देखते हैं उसी का उदाहरण है। नगरीकरण व सामाजिक परिवर्तन, परिवार के स्वरूप और महत्व को बदलाव आ रहा है। व्यक्तिवाद की भावनाओं का विकास, औरतों के प्रति सोच में बदलाव, घर परिवार और स्त्रियों के साथ उपयुक्त स्थान, गरीबों और संपन्न वर्गों के लिए विविध प्रकार के मनोरंजन का साधन, शहर राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र बन गया है। ये वीडियो आप न्यू Education Point के तरफ से समरी के रूप में देख रहे थे। धन्यवाद। जय हिंद।